नमस्कार दोस्तों मेरे नामे भरत जयन और स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे एस यूटीव चैनल भरत जयन पर तो आज के इस वीडियो में सब लोगों को काफी लोगों को बेसबरी से इंतजार था वो जानना चाहते हैं कि जो IP केमेराज होते है उसको install कैसे किया जाता है उसमें क्या-क्या चीज़े लगती है तो उन लोगों के अंदर जो conform इस्ट है क्यों किया जाए क्योंकिुकर OH2 को फिर के लंड कि लेकिन नहीं प्रेज नहीं होने की वज़े से वो लोग ज्यादा तर HD जो ट्रेडिशनल के मेरा सिस्टम है उसी को इस्टॉल करते हैं आईपी के रहेंदर Candace आपको स्मार्ट वर्क आपके काम को इज़ी बनाता है और साथ ही साथ आपके क्लाइन्ट के लिए भी अच्छा है और आपके लिए भी काफी अच्छा है सो अब हम ये वीडियो के बाद में एक सीरीज शुरू करने वाले हैं इस सीरीज के अंदर point to point हर एक step to step में आपको बताने वाला हूँ कि IP camera किस तरह से install होंगे और एक project अच्छे से complete होगा आज की इस वीडियो के अंदर तो हम बात करने वाले हैं कि IP camera के installation पर हमें कौन-कौन सी चीजे लगती हैं जिसके अंदर हमें एक छोटा सा setup का case study लेंगे कि अगर एक छोटा सा setup हो जो आपर 4 camera लगाने हैं तो वहाँ पर आपको क्या-क्या चीज लग सकती है अगर आपके पास आज में जाना है तो वहाँ पर कौन-कौन सी चीजे लग सकती है तो चलिए आज के हमारे इस powerful वीडियो को शुरू करते हैं इस पूरी series को शुरू करते हैं लेकिन शुरू करने से पहले आप सब लोगों को पता है जहां से मुझे या idea मिला कि मैं आता हूँ हर राय वार रा सबसे पहले हम केस्टेडी लेते हैं कि अगर आपकी पास में चार केमेरा इंस्टॉल करने है या फिर आठ केमेरा इस्टॉल करने है तो वहाँ पर IP केमेरा के अंदर आपको कौन-कौन सी चीजों की requirement होगी तो वहाँ पर सबसे पहले मैं सेलेक करूंगा केमेरा को यहाँ पर आप जो डिखे Dick करेंगे वह सबसे पहले हम यहां पर लेंगे जो जो common चलती है देखिए इसके उपर भी बहुत सारी types आती है लेकिन उसके बहुत ही different scenarios है different models है different requirement होती है उस जगब पर वहाँ पर लगते तो इतना deep में हम नहीं जाएंगे यहाँ पर हम बहुत ही normally जो लोग HD camera से निकल कर IP camera के system को install करना चाहते हैं हम उनी लोगों के लिए अभ आप पर किस टाइप के project series के cameras लगते हैं ओके सो यहाँ पर हम सबसे पहले तो एक dom camera select करते हैं कहीं पर भी जाते हैं आप HD में भी dom camera लेते हैं night vision के अंदर तो यहाँ पर आप dom दो टाइप के ले सकते हैं एक IP के अंदर normal जैसा आपका इधर dom होता है वैसा ही इधर भी dom होता ह है ठीक है एक यहाँ पर vendor proof cameras आते हैं dom के अंदर वो camera क्या होता है कि जिसे आज यह normal जो camera है आपका यह camera हम हमारे हाथ से हिला सकते हैं मैं इधर दबाऊंगा तो इधर गुमेगा इस तरह से रोटेट हो जाएगा लेकिन इसके अंदर एक vendor proof cameras भी आते हैं dom के अंदर ही जिसको आप एलंकी से fit करते हो और एक बार fit होने के बाद में उसको हिलाया डूलाया नहीं जा सकता वापस आपको एलंकी लगेगी उसको open क करना पड़ेगा इसके बाद में वह हिलेगा डूलेगा तो यहां पर आपके कहीं जगह पर क्या हो सकता है जैसे कि आपने एक पेसेज में camera लगाया जिसकी हाइट आपकी बहुत कम है तो वहां पर क्या होगा कि कहीं लोग सामान लेकर आते हैं या फिर जाते हैं तो वहां पर अगर कोई टकरा के भी जाएगा तो वह camera की जो location होगी वह वहां से disturb नहीं होगी और तीसरा जो आपको पता है कि यहां पर हम लोग जो यूज करते हैं वो bullet camera यूज करते हैं तो यहां पर भी same to same as it is IP के अंदर भी आपको bullet camera देखने के लिए मिल जाएंगे और एक और camera यहां पर हमें देखने के लिए मिलते हैं वो होता है with audio camera कि यहां जैसे कि हम लोग HD camera के setup के अंदर traditional systems के अंदर हम लोगों को अलग से audio kit लगानी पड़ती थी हाँ अभी no doubt अभी के जो time है पिछले करीबन एक डेट साल से inbuilt audio वाले camera भी अब आ चुके है market में HD में लेकिन IP के अंदर हमें specially inbuilt audio वाला camera ही लेना पड़ता था क्योंकि अलग से इसके अंदर माइक हम install नहीं कर सकते हैं तो यहां पर क्यूब camera है इस टाइप की camera भी आप यहां पर select कर सकते हैं अब camera अगर मैंने यहां पर point कर लिया मेरा एक camera यहां पर लगेगा दूसरा यहां पर लगेग ठीक है अब यहां से मुझे एक cat6 cable यहां पर से मुझे अपने NVR तक लेके जाना है अगर यहां पर side छोटी है आपकी तो आप क्या करोगे कि वो जो चारो cable है वो चारो cable आपके NVR तक आएंगे अब NVR के पास में आपके पास में लगेगी एक switch यह cat6 cable लगा लिया RJ45 connector से normal जो हम लोग normally switch करते हैं दूसरी switch होती है जो POE switch आती है जिसके अंदर switch के अंदर से ही power जाएगा और तीसरी switch आती है यहां पर आपको GIGA POE switch ओके तो यह छोटा project है हमने यहां पर पहले case लिया है छोटा project का जहां पर मैं चाहता हूँ कि मेरा budget सबसे कम लगे तो यहां पर आप दो तरीके कर सकते हैं सबसे पहला तरीका budget गटाने के लिए कि आप regular switch यूज कर सकते हैं और जो आपने cat6 cable आपने लेंग किया हुआ है यह सिर्फ एक जुगार है लेकिन चलता है budget कम हो जाता है client का और चलता है कोई जादा बड़ी problem यहां पर हमें देखने के लिए नह उसमें one two three and six यह जो चार कोर है यानि यह दो पेर है इसमें आपके data का linden होता है और बाकी की जो चार कोर है यानि कि two pair है उसके अंदर हम लोग power supply provide कर सकते हैं तो यहां पर आपको जो RJ45 का जो connector है वो इस तरह से बनाना पड़ेगा जिसके अंदर आप starting की जो तीन पेर है व दीजिए तो camera side से आप DC connector आप लगा लिजिए और यहां पर जहां पर आप normal switch लगा रहे क्योंकि normal switch सस्ती आती है और उसके साथ में आप यहां पर power supply भी अलग से लगा दीजिए तो यहां पर क्या हो गया camera के साथ में आपके यहां पर cable हो गई cable के पास में आपने एक switch normal वाल OE switch ओके यह PUE जो switch होती है वो थोड़ी महंगी आती है मतलब करीबन आपने एगर 4 channel का NVR लिया है तो approximate उसी price range के आसपास की आपको 4 channel के switch भी पड़ती है ओके तो यहां पर आपने जो cable लिये सीधा यहां पर आपको न्यतों इधर DC connect करना है क्योंकि आपके जो camera होंगे वो P OE वाले cameras होंगे ओके तो यहां पर आपने P OE switch ले लिया सिधा यहां पर प्लक किया उसके साथ में आपने NVR cottage कर दिया simple, sober solution, finish most of the logo को जो advisable है वो आपको यही process में जाना चाहिए वो process मैंने सिर्फ आपको इसलिए बताया कि अगर आप cost कम करना चाहते हैं कुछ ऐसे issues हैं औ अब जब हम 4 channel की बात करते हैं तो यहां पर जो bandwidth होती है इसके बारे में मैं अगले वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कि यह bandwidth क्या होती है और वहां पर उस bandwidth के हिसाब से उन camera की bandwidth के हिसाब से total calculation के हिसाब से आपको NVR कैसे select करना चाहिए लेकिन यहां पर normally अगर मैं bypass में जो NVR आते हैं वो 60 Mbps के NVR आते हैं तो वहां पर आपको कोई बहुत ज़्यादा बड़ी problem नहीं आएगी मतलब यहां पर बहुत easy है simple सा camera है cable है switch है और NVR है तो यहां पर आपका छोटा सा project है वो complete हो जाता है अब हम बात करते हैं इस से upper side के project के बारे में अब हम यहां आपर site भी थोड़ी बड़ी होगी तो वहां पर क्या हो रहा है आपका कि चार camera आप यहां पर लगा रहे है चार camera आप यहां पर लगा रहे है तो IP camera जो लगाते हैं तो उसके अंदर one of the best जो चीजे हमें मिलती है वो यह है कि हमें NVR तक मतलब main control room तक हर camera की cable नहीं चाहिए ह होते हैं तो यहां पर बात आ जाती है आपकी यहां पर networking diagram की मतलब का wiring का setup क्या होगा for example आपने चार camera यहां पर लगा है चार यहां पर है और चार यहां पर इस तरह से आपनी camera को divide किया हुआ है अब यह चार camera है यह चार camera की distance यहां पर कितनी है यहां पर कितनी है यहां पर कि कर रहा है सो मीटर को क्रॉस कर रहा है तो एडवाइजिबल यह है कि आप इससे ज़्यादा केबल लेंग ना करें इसके पहले आप एक जंक्षन बना लें जहां पर आप एक स्वीच लगा पाएं ओके तो यहां पर भी सेम एस इस वेसा ही होगा जिसा वहां पर हुआ था यहा यहां पर यह चार केमेरे आप इसको ऐसा समझ लिजए कि आपका यहां पर एक चार का सेटप है यह जो चार केमेरे वह पास-पास में है और लेकर आपने यहां पर एक जंक्षन बना दिया कि यहां पर आपने एक स्वीच लगा दी अब यहां पर भी चार केमेरा थे तो यह यह जो चार केमेरे हैं वहां पर भी आपने एक जंक्शन बनाया हुआ है और यह जो जंक्शन है वो भी आपका NVR तक आ सकता है तो यहां से आपने चार सब कलेक्ट किये एक जगह पर आपने स्विच लगाई वहां से एक केबल चल कर आपका NVR तक आया आपके यहां पर भी चार केमेरा थे चार केमेरा से जंक्शन चला स्विच लगाया स्विच की बाद में एक केमेरा एक जो केबल है वह आपका NVR तक आया स्विच नीचे भी और स्विच उधर भी तो इस तरह से आपके चार चार के जो जंक्शन बन रहे थे उन सब के केबल आ सब्सक्gaard के पास में कितने के बला रहें तोटल 4 डाहर है समझ रहे यहाँ पर अपनी 4 लगत इस पूरे प्रोजेक्ष में हमारा क्या-क्या लगा हमें निफ्सक्काला हम एक तो लगें लगें के साथ में अभी तक हमारे चार लग चुके रहाएं अब पर भी हमारा 24 Mbps का हुआ, यहाँ पर भी हमारा 24 Mbps का हुआ, अब यहाँ पर जो switch लगने वाला है, जो server room में, NVR के पास में लगने वाला है, वहाँ पर 24 multiplied by 4, मतलब कितना हो गया, करीबन आपका 100 Mbps के आसपास का load हो गया, अब जो normal जो switch होते हैं, वो 10 by 100 होते हैं, मतलब उसके अंदर जो data का लेंदेन है, वो आप 100 Mbps के अंदर-अंदर कर सकते हैं, अगर इससे आप उपर जा रहे हैं, तो आपको giga, मतलब 10 by 1000 वाली जो switch आती है, वो आपको लेनी पड़ेगी giga switch, जिसके अंदर जो data है, वो 1000 Mbps तक के data आप इधर से उधर कर सकते हैं, तो यहाँ पर यह point to point एकदम exact आ रहा है 100 Mbps, तो यहाँ पर मैं suggest करूँगा कि आप यहाँ पर giga switch ले सकते हैं, अब यहाँ पर एक और चीज आती है light में, वो यह है कि अगर मुझे poe switch में यहाँ पर लगा दी, यहाँ पर लगा दी, तो यहाँ पर लगा दी, तो क्या मुझे यहाँ पर भी poe switch लेनी पड़ेगी, यहाँ पर आपको price point के हिसाब से आपको giga, poe giga लेने की जरुवत नहीं है, क्योंकि आपके camera को power तो इस switch से मिल चुका है, यह switch से मिल चुका है, अब तो आपको only data से ही काम है, तो यहाँ पर आप normal जो giga switch होती है, वो switch आप यहाँ पर लगा दीजिए, और उसके साथ में NVR connect करें, फिर display connect करें और आपका काम हो गया, मतलब इस project के अंदर आपको क्या लगा, आपके 16 camera यूज हुए, 4 आपकी poe switch यूज हुई, एक आपकी 8 port की giga switch यूज हुई, एक NVR, उसके अंदर hard drive और एक display, तो इस तरह से आप आराम से जो selection है, वो आपने कर लिया, यानि कि इस पूरे IP project के अंदर आप camera का selection करते हैं, उसके साथ में आप switch का selection करते हैं, आपको कौनसी switch है, लेनी है, नहीं लेनी है, और इसके बाद में आप selection करते हैं, आपके NVR का, अब यहाँ पर भी bit rate आती है, अब for example, यहाँ पर आपके पास में 24 Mbps होए थे, यहाँ पर भी 24, तो यहाँ पर यह जो total Mbps कितना हो रहे हैं, मतलब कितनी bandwidth हो रही है, करीबन 100 के आसपास, तो always याद रखेगा, वैसे अब ही तक होता नहीं है, आपके जो 16 channel का जो NVR आता है, वो minimum 160 Mbps का तो आता ही है, तो यहाँ पर यह 100 हो रहे हैं, और आपके पास में जो NVR है, वो 100 से कम Mbps का NVR नहीं होना चाहिए, अगर वो आपने 100 से कम Mbps का NVR लिया, तो यहाँ पर आपको प्रॉलम आ सकती है, लेकिन अभी तक का जो setup है, minimum जो NVR 16 channel का आता है, वो 160 Mbps का तो आई जाता है, लेकिन अलग-अलग brands हैं, अलग-अलग चीज़े होती हैं, शायद हो सकता है, कोई brand के अंदर इस तरह से आए, ना आए, वो मैं नहीं कह सकता, तो आपको यहाँ पर एक NVR लेना है, जो 160-100 Mbps से उपर का हो, अब यह सब calculation कैसे होती है, यह जो आप easily जो tools होते हैं, काफी सारे tools हैं, उन tools के बारे में मैं अगले वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, जिसके अंदर आप tool के through easily आप calculate कर पाएंगे कि आपका यह जो IP का पूरा का पूरा project है, वो project के अंदर आपके कितनी bandwidth जा रही है, कितना आपको storage के लिए, आपको hard drive के requirement होगी, सब practically हम लोग देखेंगे, अब यह theoretical था, आपकोई site पे जाते हो, तो वहाँ पर site की जो requirement होती ह उस इसाब से आपने product के selection किये है, तो यह जो वीडियो था हमारा थोड़ा सा लंबा वीडियो था, और मुझे लगता है कि आपको मैं यह सब चीजे समझाने में कामियाब हो पाया हूँ, तो आज का हमारे यह जो वीडियो है वो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, दुसरों के साथ में शेयर करिए, काफी सारा knowledge है हमारे इस वीडियो के अंदर, और मिलते हैं, अगले वीडियो में कुछ नई टेक्न